जब आज स्वात की आती है तो सेहत का जिक्र खुद बखुद आजाता है जिहां सेहत मन्ध होने के लिए हम बहुत से चीज़े अपनाते हैं कभी योगा करते हैं, कभी कसरत करते हैं और आजकल तो लोग जिम भी जॉइंग करते हैं तो आज बात कर रहें एक ऐसे फेस्टिवल की, जिस पर सेहत का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है जीहां आज हम बात कर रहें हैं छट पूजा की और उस पर एक खास रेसिपी बनती है जिसे कहते हैं ठेकवा तो आइए मिलते हैं वीना जी से और जानते हैं कैसे बनती है ये खास रेसिपी अब हम वीना जी के साथ उनके घर में उनकी किचिन में मौझूद हैं जहां पर ठेकवा बनने तयार है तो यहां पर देख रहे हैं बहुत सारी तयारियां हो रही है सामगरी तयार है तो आएए जानते हैं कि कैसे बनता है ठेकवा और किन-किन चीजों का इस्तिमाल होता है तो वीना जी हमें बताईए कि आज छट का महापर्व है जिस पर ठेकवा बनाने के आप तयारी कर रहे हैं तो इसमें क्या क्या चीजें इस्तेमाल होंगी आप हमारे दर्शकों को बताईए और बनाना सिखाएए इसको बनाने के लिए आप यह देख रहे हैं कुछ मैंने इसमें कच्छी सामगरी रख लुई है जिसमें यह सबसे इंपोर्टेंट पाट है यह गुड जिसको गीला करके रखा हुआ है उसके बाद यह गुथा हुआ आटा है इस आटे में इस आटे को पहले अच्छी तरह से दोलके सुखाते हैं इसको दरडरा पिस्वाते हैं मिल में उसके बाद इसमें घी का मियोन डालते हैं खजूड और चोहाड गड़ी वगएरर सब डालके इलाईशी डालके इसको थोड़ा टाइट बूदा जाता है और ठीक वजोग सो दो शेप में बनाते हैं जैसे एक मैं तो यह अपनी अपनी पसंद है आप गोल भी बना सकते हैं इसको लंबा भी बना सकते हैं लंबे साइज में इस तरह से बनाते हैं इसको थोड़ा टाइट गूर्थना पड़ता है रोटी के आटे से ज्यादा टाइट गूर्थते हैं इसको और इसमें दूट डालना जरूरी ह होता है घी का मैन भी ढ़ादा जभारी अखिर अा जिसे कह भी जोड़ा नहीता है मैंने बना रहुता है योगे गाल शेप में यहां पर आनो कहन और इसको हम लोग दो टाइंसाओ अब हेगा है अभी इसको खानी सकते हैं अभी तो ये पूजा होगी आज अभीती Sheam में फूजा होगी फिर सुभा पूजा ओगा जितने ये आप सुप देख रहे है सारे सुप ए कम से कम फांच-पांच थेकुआ हम रखो रखते हैं लाने की शक्ति रखता है इस ब्रत को करने वाले जो कभी बहुत सम्रिद्र है अचानक ही वो गरीब हो गया या कोई शारेरी कस्थ है तो अगर ये ब्रत बहुत नियम से अगर करते हों तो उनकी जो खोई हुई खीरती है जो उनकी संपत्ति है जो उनका स्वास्त है वो सब फ फेस्टिय pleas बदे सेहरे से की सरश करेंगे कि सिहीह थेक हें वो doublesbecause इत थैक हें यह बत्चों के लिए है ऑज ब्रूर्गों Mom जै कि decided if you result elles क्ष़जों के आधा भी आटा है भी होता है तो ढिल्कुल ही घर में नियम से हुआ है देशी घी में बनाते हैं या फिर वो सरसो के तेल में इसको बनाते हैं तो जो भी बनता है स्रिप जो डाविटी की पेशेंट है उनके लिए थोड़ा नुकसान दे हो सकता है मगर वो कंगर कम मात्रा में खाय तो उसमें कोई दितनी ताह जाता है कि गुड जो है वो नोग फैटी है उनको मश्वारा दिया जाता है कि वो चीनी से बहतर उनके लिए गुड है गुड़ इस करें तो हमें वीना जी ने बताया कि किस तरहां से इसको शेप देकर बनाया जाता है तो मैं एक दो ठकुआ पुड़ा सा बना कर देखाये कि किस तरहां से बनापा है कई बार लोग इसे हाथ से भी बनाते हैं यह मैंने एक गोल शेप का बना रखा है उसके लिए हम लोई गोल बनाएंगे और आटा आप यह देख रहे हैं मैंने काफी टाइट गुथा है इसे इसको ऐसे गोल शेप में डालके हां और तेल या घी जो भी हम बना रहे हैं वो गरम होना चाहिए इसको मैंने थोड़ा यह तेज आज ताइसको कम कर रख रहे हैं ताकि दीर दीर अच्छा पकी हो और खाने में भी कुरकुरा हो और अंदर से कच्छा ना हो कच्छा होने के बाद यह फिर आपके पेट के लिए सही नहीं होगा धीरे-धीर यह बनेगा यह पकर तयार हो यह पक के तयार है यह पक के तयार है थान अखी से सुनेहरा होने तब पकाना पड़ता है ताकि यह अंदर से कच्छा ना रख जाए है हाँ इसको तो देखा आपने हमारा ठीकवा बंदर से यहार है और अभी एक-दो पेसेस में पड़ाई में नजर आ रहे है जो हलकी सुनेहरे भुन रहे है तो आपने देखा कि किस तरह से पवित्र बर्तिनों का इस्तेवाल किया जाता है और इस त्योहार में खास तरह की चीज़ें अपनाई जाती है गुड़ है आटा है इसके अलावा बहुत चार दूद है तो इस तरह हम लोग अपना ही ठेकवा तयार रहे हैं फिलाल आज के अपने बस इतना ही इस रेसिपी में सेहत का वित्यान रखा गया है तो आपको मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ एक नए अपिसोर्ट में तब तक के लिए नमस्तार करो करो कर दो करेंगे बस्तार